गांजा तस्करों के खिलाफ पुलिस की बड़ी कार्रवाई, चार करोड़ सड़सठ लाख रुपए का गांजा जब्त, नौ आरोपियों को भेजा सलाखों के पीछे। gorela pendra मरवाही जिले से बड़ी खबर है, जहां पुलिस ने नशे के सौदागरों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने तस्करों से भारी मात्रा में गांजा जब्त किया है। जब्त गांजे की कीमत चार करोड़ रुपए से अधिक आंकी जा रही है। पुलिस ने मामले में अलग अलग जगह से कुल नौ तस्करों को गिरफ्तार किया है। तस्करों के खिलाफ मामला दर्ज कर कार्रवाई की जा रही है। पुलिस ने तस्करी के मामले में अब तक की बड़ी कार्रवाई की है। बता दें कि पुलिस ने अब तक गांजा तस्करों के खिलाफ सबसे बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने अलग अलग थाना क्षेत्र में कार्रवाई कर चार करोड़ से अधिक का गांजा और तस्करी में इस्तेमाल की जाने वाली गाड़ी को जब्त किया है। इसी क्रम में थाना मरवाही द्वारा कारियाम आर टी ओ बैरियर के पास वाहनों की तलाशी लेकर पूछताछ कर तलाशी ली जा रही थी। इस दौरान पुलिस की टीम को वाहन में सीमेंट डस्ट भरा दिखाई दिया, जिसे हटाने पर अंदर अलग अलग बोरियों में गांजा पाया गया। आरोपियों के पास से घटना में प्रयुक्त वाहन बारह चक्का ट्रक क्रमांक ओ डी उन्नीस के दो तीन शून्य शून्य और उसमें भरे बीस क्विंटल तीस किलोग्राम गांजे को जब्त किया गया, जिसकी कुल कीमत चार करोड़ सड़सठ लाख आंकी जा रही है।
एक बड़ी कार्रवाई gorela pendra मरवाही पुलिस ने की थी, जिसमें लगभग पंद्रह क्विंटल गांजा हम लोगों ने पकड़ने में सफलता प्राप्त की थी। इस बार उससे भी बड़ी कार्रवाई हम लोगों ने की है और गौरेला थाने के एक प्रकरण में बीस क्विंटल तीस किलोग्राम गांजा पकड़े हैं और इसके अतिरिक्त कल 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 में ही टोटल तीनों थाने में एक एक प्रकरण किया गया है और टोटल बाईस क्विंटल चालीस किलोग्राम गांजा gorela pendra पुलिस के द्वारा जब्त किया गया है। साथ ही साथ नौ आरोपियों को जो उड़ीसा से गांजा खास करके छत्तीसगढ़ होते हुए मध्य प्रदेश की तरफ तस्करी करते थे, उनकी गिरफ्तारी की गई है। डिटेल्स मैं बताता हूँ। इसमें जो गौरेला थाने का प्रकरण है, इसमें टोटल बीस क्विंटल तीस किलोग्राम और साथ में एक ट्रक, जिसकी कुल कीमत लगभग चार करोड़ सोलह लाख रुपए है, जब्त किया गया है। और इसमें दो आरोपी, एक ट्रक ड्राइवर फिरोज खान जो कि राउरकेला का रहने वाला है और दूसरा गिरीश यादव जो इसमें उसाड़ का रहने वाला है, जो हमारे ज़िले का ही है और जो मुख्य सूत्र था जिसने उड़ीसा से माल खरीद कर मध्य प्रदेश रीवा में सप्लाई करने के लिए काम लिया था, दोनों को मौके से गिरफ्तार कर गांजा जब्त किया गया है। एक अन्य प्रकरण में पेंड्रा थाने में दो सौ किलोग्राम गांजा जब्त किया गया है, जिसमें अनूपपुर निवासी दौलत केवट और दो सौ किलोग्राम गांजा जब्त किया गया है और उसके साथ एक होंडा कार जिसकी कुल कीमत चालीस लाख गांजे की कीमत और पाँच लाख कार की कीमत मिलाकर कुल पैंतालीस लाख की जब्ती पेंड्रा थाने के द्वारा की गई है। मरवाही थाने के द्वारा भी एक प्रकरण में दस किलो गांजा, एक सुमो वाहन और छह आरोपी जो जांजगीर चांपा के निवासी हैं, मुलमुला और मल्हार के रहने वाले हैं। राम कुमार पटेल, शंकर चौहान, लखन कश्यप, शिव कैलाश साहू, विशाल गोयल और बबलू कुमार साहू, इन छह लोगों की गिरफ्तारी की गई है। इसी क्रम में मैं बताना।
Gorela Pendra से तनवीर आलम, छत्तीसगढ़ vision tv.